सो फ्रेंड्स, आप भी चाहते हैं अपनी family ID Mein income check करना, सो आप कर सकते हो। इसके लिए आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको अटल सेवा जाने की कोई ज़रूरत है। आप अपने मोबाइल से ही घर बैठे इनकम चेक कर सकते हो, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लस बेल आइकन दबा लीजिए ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। सो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। सो, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपनी क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे ही आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हो अपने मोबाइल में, तो ऊपर सर्च बार में आपको family ID लिखना है, ठीक है। जैसे कि हम लिख देते हैं, ठीक है। सो आपको family ID लिखने के बाद ऊपर देखो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ सर्च पर, ठीक है। सो family ID search करने के बाद आपका कुछ ऑप्शन मिलेंगे। सो सबसे पहले वाला ऑप्शन है जो do you know परिवार पहचान पत्र family ID, ठीक है, इस पर आपको ओके कर देना है। जैसे आप इस पर ओके करते हो तो इस पर आपको यस पर क्लिक कर देना है। डायरेक्ट आप यस पर भी क्लिक कर सकते हो, उसमें आपको ऑप्शन में सिलेक्ट करके इस पर भी आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है। सो आपको यस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यस पर क्लिक करोगे सो कुछ ऐसा सर्च बार आपको दिखेगा, तो उसमें आपको जो आपकी फैमिली नंबर है, family ID नंबर होते हैं, तो उसमें आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। जैसे आप family ID नंबर डालते हो सो उस पर आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद आपके जो family ID Mein mobile number link है, ठीक है, उस उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। सो उसके बाद शो करने के बाद आपको क्या करना है, सेंड ओटीपी पर ओके कर देना है। जैसे ही आप इस पर ओके करते हो तो OTP send your mobile number, इस पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका जो ओटीपी है वो आपके मैसेज पर आ जाएगा, जैसा कि हमारा आ चुका है। कभी-कभी ये थोड़ा लेट हो जाता है सर्वर के कारण, ठीक है। सो इसमें देखो नीचे एक सवाल टाइप का भी दिया होता है, इसको आपको सॉल्व करना होता है। जैसे कि चार गुणा एक, तो हमको यहाँ पे चार लिखना है, चार एक चार। सो चार प्लस एक भी हो जाए तो आपको पाँच लिख देना है, ठीक है। चार प्लस चार माइनस एक हो जाए तो आपको तीन लिख देना है। ऐसे ये सॉल्व करना होता है सवाल, और इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपका ओटीपी, आप ओटीपी आप मैसेज में जाकर चार अंकों का ओटीपी आया होगा आपके पास, ठीक है, उसे आप मैसेज में जाकर देख सकते हो। और उसे मैसेज में जाकर देखने के बाद आपको वहाँ पे फिल करना होगा, ठीक है। जैसे कि हम देख लेते हैं अभी हमारा ओटीपी क्या आया है। सो हमने अपना ओटीपी देख लिया। सो इसमें आप फिल कर देते हैं, जो हमारा ओटीपी है वो आपको यहाँ पे डाल देना है, जो आपका ओटीपी आया है। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई ओटीपी पर आपको ओके कर देना है।
वेरीफाई ओटीपी पर जैसे ही आप ओके करते हो सो कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। इसमें जो आपके family ID Mein जो मेंबर है जुड़े हुए हैं इस family ID से, उन सभी मेंबर को शो कर दिया जाएगा सीरियल वाइज, ठीक है। इसमें अपने जो फैमिली मेंबर है उनके नाम वगैरह आप देख सकते हो। और नीचे है आपका जो एड्रेस होता है, आपका जो family ID Mein पूरा एड्रेस दिया हुआ है, स्टेट वगैरह, विलेज वगैरह, ठीक है, वो आपको नीचे शो कर दिया जाएगा। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, अपना एड्रेस भी देख सकते हो और जो जो फैमिली मेम्बर है उसको भी आप देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद नीचे ऑप्शन है एक, सो नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ले ले कॉलम में, ठीक है। यहाँ पे है प्रिंट पीपीपी, इस पर आपको ओके कर देना है। जैसे आप इस पर ओके करते हो सो आपको पूरी family ID शो कर दी जाएगी, ठीक है। जिस तरह आप प्रिंट भी कटवा सकते हो उसको family ID को। सो आपकी यहाँ पे family ID शो कर दी गई है। इसमें जितने भी मेंबर आपके family ID Mein है वो सभी शो कर दिए गए हैं, ठीक है। उनकी उम्र वगैरह, डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पे आपकी देखो फैमिली एनुअल इनकम, जो आपकी फैमिली इनकम है टोटल, वो यहाँ पे शो कर दी जाएगी। यहाँ से आप अपनी फैमिली इनकम देख सकते हो टोटल, ठीक है। यहाँ से आप प्रिंट करवा सकते हो family ID का। सो इसमें आपकी पूरी फैमिली मेंबर सभी की डिटेल दी हुई है, डेट ऑफ बर्थ, कितनी एज आज तक हो चुकी है टोटल, ठीक है। आप उन family ID के मेंबर कितनी कितनी इनकम है वो आपकी शो कर दी जाएगी, सभी टोटल इनकम शो कर दी जाएगी। सो आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like comment share and subscribe जरूर करें, प्लस बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। Thank.